थेलो बच्चों कैसा आप लोग सब आई होप आप लोगों को कल जो लेसन कराया था लाइबरेडी पीरियड हो समझ में भी आया ओकर आपने उसको रीड भी करा होगा फिक है आज हम क्या समझेंगे उसकी एक्सराइज को समझेंगे तो फर्स्ट है टिक दा करेक्ट ओक्षन यानि की MC की उस है टो गेट दा बुक फ्रॉम आ लाइबरेरी वन नीट्स तू डैश लाइबरेरी से बुक पानी के लिए हमको क्या करना होता है गेट इट इशू उसको इशू कराना पड़ता है तो यह पटिक करेंगे चारू इस फॉंड ओफ डैश बुक चारू को किसका शौक था किताबों को पढ़ने का शौक था सीप पटिक करेंगे रिडिंग पर चारू बॉन्टेट तो रीड डैश चारू पढ़ना चाती थी क्या बुक पढ़ना चाती थी ना बी पटिक करो Before getting a book, book लेने से पहले Our student must show his विद्यारती को क्या बताना पड़ता है उसका library card, C पर टिक करेंगे The name of the book that Charu wanted Start with the letter Charu जो book पढ़ना चाहती थी वो कौनसे letter से start हो रही थी The yellow dragon नाम था ना तो दा यानि कि T तो T पर टिक करेंगे यानि कि C पर टिक करेंगे, ठीक है फिर क्या दिया है B में Answer the following question तो which book did Charu want to read Charu कौनसा बुक पढ़ना चाहती थी तो Charu want to read the book The yellow dragon Charu कौनसा बुक पढ़ना चाहती थी Yellow dragon What is Charu fond of Charu को किसका शौप था Charu is fond of reading book Charu को किताबे पढ़ने का शौप था अब next page पर What did Charu show to the librarian before she gave her the book Charu ने librarian को किताब लेने से पहले क्या दिखाया तो Charu show her library card before she gave her the book उसने अपने library card दिखाया ना बुक लेने से पहले Who helped Charu to find her book and how Charu को उसकी book ढूणने में किसने help करी और कैसे तो librarian help Charu to find her book librarian ने Charu को उसकी book ढूणने में मदद करी by the index card index cards के द्वारा उसने उसकी book ढूणने में उसकी help करी अब है right wrong A library is a big place where teachers pass their free time Library एक बड़ी सी जगा होती है जहाँ पर teacher अपना free time pass करते है तो क्या आएगा wrong आएगा वहाँ पर तो किताबे पड़ी जाती है ना Charu went to the library to meet the librarian Charu library में librarian को मिलने गई थी नहीं ना तो wrong करेंगे there were hundreds of group thrown on table in the library वहाँ पर सेकडों की संख्या में किताबे फैकी होई पड़ी थी library के अंदर table के उपर तो क्या आएगा wrong आएगा क्योंकि वो दो shells के अंदर चचा के रखी होई थी ना the librarian helped Charu find her book librarian ने Charu की help करी थी ना गुप रोणने में तो right आएगा Charu found her book easily Charu को उसका एक बुक आसानी से मिल गई तो right आएगा Charu promise the librarian to return the book after 15 days Charu ने librarian को 15 दिन के बाद किताब लोटाने क्या promise करा था तो क्या आएगा wrong आएगा क्योंकि उसने तो date खतम उनने से पहले ही book written देने का बोल दिया था ना अब आपको इसका पीडियाप आज आएगा तब आपको इसको बोक और नोड़ोबूक में complete कर लेना है Okay bye, thank you, have a nice day